Hi friends, lesson plan diary channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम अपना next lesson plan lesson plan तैयार करेंगे जो कि साइंस के चैप्टर सेकंड से ही है। पिछला वाला हम पार्ट टू अब यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे और टॉपिक सेम है, Components of Food. पिछले फर्स्ट पार्ट में हमने कार्बोहाइड्रेट को एक्सप्लेन कर दिया था। अब हम अपने नेक्स्ट टू न्यूट्रिएंट्स लेंगे जिनको हम इसमें कवर करेंगे। तो जनरल एम्स तो एज इट इज़ सेम है, आप देख सकते हैं सारे जनरल एम्स बिल्कुल वैसे ही हैं और थ्रू आउट हम जितने भी लेसन प्लान्स बनाएंगे उन सब में ये लेसन प्लान्स के जनरल एम्स साइंस में सेम ही रहेंगे। अब यहाँ पे स्पेसिफिक एम्स में थोड़ा चेंज आएगा। अगेन आप ये बात ध्यान रखिएगा कि जब स्पेसिफिक एम्स आप लिखेंगे तो यहाँ पे आपको कॉग्निटिव पर्पस, अफेक्टिव पर्पस या फंक्शनल पर्पस अगर आपको आपके कॉलेज से अगर आ, कहा गया हो तभी आप लिखें, अदरवाइज़ आप इनको ऐसे ही लिख दें। डायरेक्ट स्पेसिफिक एम्स के बाद में आप नंबर वन, नंबर टू इस तरह से डाल के लिख देंगे। ये सारे इसके स्पेसिफिक एम्स है। अगर आपको इसमें समझ में नहीं आ रहा है तो मैंने यहाँ पे आपके पीडीएफ डाल रखी है, पीडीएफ लिंक पे जाके आप नोट कर सकते हैं इजीली। नेक्स्ट अभी हम यहाँ पे प्रीवियस नॉलेज के बारे में बताएंगे बच्चों को। प्रीवियस नॉलेज में जो भी हमने पिछले वाले अपने पार्ट वन में जो प्रीवियस नॉलेज लिया था उसी में हमें ये भी लिखना है, उसी उसी के जैसा। और इंट्रोडक्शन में हमें बच्चों से कुछ एक क्वेश्चंस करने हैं, जैसे मैंने इसमें किया हुआ है। First question, do you have, कि मैंने बच्चों से ये पूछा है कि यहाँ पे आप डेयरी प्रोडक्ट्स लेते हैं या नहीं अपने खाने में, तो उन्होंने कहा यस। तो उन्होंने, मैंने फिर पूछा कि आप पल्सेस या बीन्स खाते हैं या नहीं, तो उन्होंने पूछा यस। मैंने कहा यस। देन उसके बाद में आ, उन्होंने यहाँ पे उनके नेम्स बताए हैं कि जब, क्योंकि मैंने पूछा है उनसे नेम्स, तो उन्होंने यहाँ पे सारे नेम्स बताए। एंड देन अब यहाँ पे मैंने उनसे पूछा है कि which component of food do they contain. जितने भी आप ये यहाँ पे आपने नाम मेंशन किए हैं इनमें कौन सा Components of Food लाई करता है, तो ये उन्हें नहीं पता है कि ग्राम मतलब चना दाल है या राजमा है या फ्रेंच बीन्स है, इनमें एक्चुअल में कौन सा न्यूट्रिएंट होता है ये उन्हें नहीं पता है। और यहीं से हमारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस या ऑब्जेक्टिव स्टेटमेंट जनरेट करेगा और उसमें हम लिखेंगे today will study components of food, fat and protein. हमें ये दो आज Components of Food पढ़ाने हैं, fat and proteins. Teaching method हम सिंपल एक्सप्लेनेशन डेमोन्स्ट्रेशन मेथड लिखेंगे। यहाँ पे आप इसे चेंज भी कर सकते हैं, आप पीपीटी भी डाल सकते हैं, पीपीटी प्रेजेंटेशन के थ्रू भी आप ये चीज़ को एक्सप्लेन कर सकते हैं। इसके अलावा टीचिंग एड में सिंपली अगर जब हम एक्सप्लेनेशन या डेमोन्स्ट्रेशन मेथड इस तरह की लेंगे तो उसमें फिर टीचिंग एड सेम ही होते हैं। ब्लैक बोर्ड की ज़रूरत होगी, चॉक, डस्टर, चार्ट भी ले सकते हैं, ये ऑप्शनल है, डाल देंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा। प्रेजेंटेशन अच्छा दिखता है अगर चार्ट हम यहाँ पे मेंशन करते हैं तो।
प्रेजेंटेशन, अब ये यहाँ से हमारा मेन वर्क शुरू हो रहा है, क्योंकि इतने सारे क्वेश्चंस हमने बच्चों से पूछे ही इस पूरी चीज़ के लिए हैं। तो यहाँ हम टीचिंग पॉइंट, हमारा सबसे पहला टीचिंग पॉइंट है फैट्स, क्योंकि हम कंपोनेंट्स की बात कर रहे हैं, अभी हमारा ये सेकंड कंपोनेंट है फैट। फैट की मैंने डेफिनेशन लिखी हुई है, उसका कंपोजिशन लिखा हुआ है किस तरह से बनता है और ये कहाँ कहाँ कौन कौन से किस रूप में पाया जाता है, एनिमल फैट्स, वेजिटेबल फैट्स, दोनों ही चीज़ें लिखी हुई हैं। और एक्सपेरिमेंट आपको करके दिखाना है बच्चों को कि किस तरह से आप पता करेंगे कि किसी पर्टिकुलर चीज़ में फ़ैट एग्जिस्ट करता है, तो उसके लिए मैंने लिखा हुआ है। उसके बाद में प्रोटीन, प्रोटीन के बारे में यहाँ पे बताया हुआ है कि वो अगर प्रोटीन है तो उसका कंपोनेंट क्या है, किससे बना है, क्या उसकी स्मॉल यूनिट है, वो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है।